Good morning children, how are you all? Hope you all are fine. Children, today I am going to teach you forward counting 251 to 300 in maths. बच्चो आज मैं maths में आपको forward counting 251 से 300 पढ़ाऊंगे. बच्चो पिछले के वीडियो में मैंने आपको 201 to 250 तक forward counting सिखाया था. आज मैं आपको 251 से 300 तक सिखाऊंगे. So, let's start. सबसे पहले क्योंकि हम लोगो 251 से start करना है. तो यहाँ पर क्या write करेंगे? 251. 251 इसको बोलते हैं 251. 251 के बाद forward counting है तो हमेशा आगी की और counting को बढ़ाएंगे. पिछी की और नहीं आगी की और counting बढ़ेंगे. तो 251 के बाद आता है 252 और इसको लिखेंगे कैसे? 252. 252 के बाद आता है 253 और इसको write कैसे करेंगे? 253. 253 के बाद आता है 254 और इसको बोलते कैसे हैं 254. 254 के बाद आता है 255, 255 के बाद आता है 256, 256 के बाद आगे की और बढ़ना तो 56 के बाद क्या आता है? 27 आता है 2 तो लगा नहीं है क्योंकि 200 से counting स्टार्ट करना है 257 257 257 के बाद 258 लिखेंगे कैसे 258 258 258 के बाद 259 लिखेंगे कैसे 259 259 259 के बाद आता है 262 262 260 के बाद आता है 261 261 261 के बाद आता 262 262 262 262 262 261 के बाद आप देखो 62 आता है ना? forward counting बहुत easy है हमेशा आगे की और counting बढ़ाना है forward मतलब होता है आगे आगे की और counting बढ़ना है 262 के बाद आता है 263 और लिखते कैसे इसको 263 263 263 के बाद आता है 264 और लिखते कैसे इसको 265 265 265 के बाद आता है 266 और लिखते कैसे 266 266 के बाद आता है 267 267 267 267 के बाद आता है 268 268 और लिखते कैसे 268 268 268 के बाद आता है 269 269 269 269 के बाद आता है 272 270 यह क्या बन गया 270 अब देखो 70 के बाद क्या आता है 71 आता है यहां कि स्टिस से स्टार्ट करेंगे हम लोग 71 से लेकिन 200 भी लगाना है क्योंकि 251 से आपको राइट करना है 270 के बाद आता है 271 और उसको राइट कैसे करते है 271 यह क्या हो गया 271 271 के बाद आपको फॉरवड आगे की और भरते जाना 1 के बाद 2 आता है 272 272 272 272 272 के बाद 273 273 273 273 के बाद 274 274 यह क्या हो गया 274 274 के बाद 275 275 275 के बाद 276 और लिखते कैसे 276 यह क्या हो गया 276 276 के बाद 277 और लिखेंगे कैसे 277 277 277 के बाद 278 278 278 278 के बाद 279 279 279 279 के बाद 280 280 यह क्या हो गया 280 280 के बाद क्या राइट करेंगे 80 के बाद 81 आता है 281 281 281 281 के बाद आता है 282 और राइट कैसे करेंगे 282 यह क्या बन गया 282 282 282 के बाद आता है 283 283 283 283 के बाद आता है 284 लिखेंगे कैसे 284 284 284 284 के बाद आता है 285 285 285 के बाद आता है 286 और राइट कैसे करेंगे 286 286 286 के बाद आता है 287 287 287 287 के बाद क्या आता है 288 और लिखेंगे कैसे 288 288 288 के बाद आता है 289 289 289 289 के बाद आता है 292 291 291 291 291 के बाद आता है 292 292 292 के बाद आता है 293 293 293 के बाद क्या आता है 294 294 इसको राइक कैसे करेंगे 294 294 के बाद आता है 295 295 बेटा आप लोको बोल बोल के forward counting लिखना है ताकि आपको बोलना भी आ जाएगा और लिखना भी आ जाएगा तो 295 के बाद आता है आप अपने मन में सोचो क्या आता है 296 296 जैसे ही आप सोचो के वैसे ही लिखना भी आ जाएगा 296 296 296 के बाद 297 297 297 के बाद 298 298 298 के बाद क्या राइट करेंगे 299 299 लिखेंगे कैसे 299 299 हम लोग को counting कहा तक लिखना है 300 299 के बाद क्या आएगा 300 300 तो children आपको समझ में तो आगे होगा कि forward counting का मतलब क्या होता है कि आगे की और counting लिखना आप अपने homebook में 201 से लेके 300 तक counting लिखेंगे that's all for today thank you